मुंदीर भीबाते तकुन शौर्गरों मौझूद था आधरोते चोलचे मामला किनो तार्मोध्धेई एकी रिक्षाय चोड़े मामला शुन्ते जाचेन गैंजन्द परम्हंजार हसी मांच सारे इजलाशे दूपोखो किन तो बिक्ती को तो शौंपर को बंधूतर शौरोजूर पारे आज शेटाई जानो लोको गाथा मुझे में थोड़ी भी जगा नहीं नफरत के लिए मैं तो हरवक्त मुहबत से भरा रहता हूँ कुछ ऐसी ही दोस्ती थी दिवंगत हसी मंचारी और ब्रमेलिन रामचंदर परभंस के बीच में ये दोस्ती जो आज तक लोगों की जुवान पर एक मिसाल की तरह है हासी मजचा आते थे और साथ बेटते थे साथ भोजन करते थे उसके बाद जाते थे उसके बाद भी अगर जिस दिन तारिक लगती थी तारिक में भी ये लोग एक ही तांगे पर साथ बैठके जाते थे लोग बड़े आराम से उस समय में तो ये सब के पास मोबाइल थी नहीं कि लोग फोटो खट-खट कीच लेते लेकिन कभी काल केमरा में जो है यो निकलता थ और फोटर लेता था कि देखो आपस में कितना गजब का माहल है तो इस प्रकार का आपस में सामंजस रहता था बहुत अच्छी बात है ये और उसी प्रकार अभी भी चला है अभी जो यहां का हिंदू और मुसलमान में किसी भी प्रकार का कोई मत्भे नहीं सब आपस में सा तो वो हस के जब आप देते थे ठीक है तो बोलते थे अच्छा सब ठीक ठाक है अरे अगल बगल सारी बेउस्ता है खाने पीने की दिक्कत तो नहीं है किसी को और यह सबसे आश्चेल लोगों को पड़ता था कि ये के बाबरी मस्चित के और ये कराम जन भूमी के और ये करिक दोनों जो पक्षिकार है वो साथ में जा रहे हैं हंसारी के साथ उनका इसने सरविदित है जग जाहिर है बड़ा प्रेंथा आपस में आयोध्या ही नहीं पूरे देश में इस दोस्ती के आज भी चर्चे होते हैं कैमरा मैन अमरेंद रशा के साथ राजीव शिर्वास्तों जी मेडिया आयोद्या